हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Consumer's Surplus का टॉपिक जो कि हिक्स ने एक्सप्लेन किया था। हिक्स ने एक्सप्लेन किया था, हिक्सियन Consumer's Surplus एक्सप्लेन करेंगे। तो मैं इसको अंडरलाइन कर लेता हूँ, Hicks concept of Consumer's Surplus. Hicks ने अपने Consumer's Surplus में जो खामियां थी मार्शल के अंदर वो ख़त्म की हैं कि marginal utility of money constant रहता है, ये होता है, वो होता है, कार्डिनल यूटिलिटी है, आपको पता है, ये सारी एजम्पशंस के ऊपर जाके उसने अपनी थ्योरी बताई थी, तभी तो indifference curve, uh, is one step ahead of, uh, Marshall की थ्योरी। तो चलिए शुरू करते हैं। अ, अब इसमें सबसे पहले Hicks attempted to measure Consumer's Surplus with the help of indifference curves. Indifference curves या ऑर्डिनल, ऑर्डिनल यूटिलिटी की हेल्प से ब-, ब-, बताने की कोशिश करते हैं। His analysis is free from unrealistic assumption of, uh, utility analysis. उसकी जो एनालिसिस थी, जो हिक्स की, जो जे आर हिक्स की जो एनालिसिस थी, वो ये कहते थे कि भाई जितनी भी, अ, यूटिलिटी में अजम्पशंस ली हुई हैं उल्ट पुल्ट, वो अगर लेके चलें तो असल ज़िंदगी में तो वो अप्लाई नहीं होती, ठीक है। तो अब मैं उन अजम्पशंस पे नहीं जाऊंगा क्योंकि वीडियो छोटी होनी चाहिए, तो मैं आपको बना-, बताने की कोशिश करूंगा कि Consumer's Surplus उन्होंने कैसे बनाया और क्या, क्या करके बनाया। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ध्यान से देखना, मैंने एक्स एक्सिस वाई एक्सिस पहले के बनाए हुए हैं और बजट लाइन ए बी पहले की बनाई हुई है और वाई एक्सिस पे मैंने मनी इनकम दिया हुआ है और एक्स एक्सिस पे क्वांटिटी ऑफ एक्स गुड। मेरे स्टूडेंट सबसे ज़्यादा परेशान तब होते हैं जब वो कहते हैं कि भाई इंडिफरेंस कर्व में तो एक्स एक्सिस पे एक्स गुड या एक गुड होता है, वाई एक्सिस पे तो दूसरा गुड होता है, मगर जब हम सरप्लस कर रहे हैं, Consumer's Surplus का टॉपिक कर रहे हैं, तो हम वाई एक्सिस पे मनी इनकम लेते हैं। अब ऐसा क्यों होता है? ये जब मैं मास्टर डिग्री, ये अभी मैं जो ग्रेजुएशन लेवल की बना रहा हूँ, अ, जो है थोड़े लो लेवल पे बना रहा हूँ, जब मैं मास्टर डिग्री में बनाऊंगा तो मैं बताऊंगा कि क्यों होता है। उसमें मैं Consumer's Surplus के चार कॉन्सेप्ट और, जिसमें हम कहते हैं price compensating variation, price equivalent variation, quantity compensating variation, quantity equivalent variation, इसने चार कंसेप्ट दिए थे जे आर हिक्स ने, वो भी एक्सप्लेन करने हैं मुझे, ठीक है। मगर पहले शुरुआती तौर पे ग्रेजुएशन में ये तो प-, बता दूं आपको कि ये होता क्या है, ठीक है। सबसे पहले मैं, अ, ए बी बजट लाइन है, अब मैं बन-, बता रहा हूँ आपको कि ये जो है ये इंडिफरेंस कर्व है इनिशियल, ठीक है। अगर मेरे से इंडिफरेंस कर्व थोड़ी उल्ट पुल्ट बन जाए तो मैं रब करके दोबारा बना लूँगा और उसमें टाइम लग सकता है, ठीक है। तो सपोज, <clears throat> सपोज, अ, आप एक्स क्वांटिटी लेना चाहते हैं, मैं अभी आपको बता रहा हूँ कि आप एक्स क्वांटिटी लेना चाहते हैं, तो अगर आप एक्स क्वांटिटी लेना चाहते हैं तो मैं एक्स गुड को ये ऊपर तक मिला देता हूँ और ये जो क्वांटिटी है इसको भी मैं यहाँ तक मिला देता हूँ, इसको मैं पॉइंट दे देता हूँ ए बी सी डी, जितना भी मैंने देना है यहाँ पे पॉइंट दे देता हूँ ए, ठीक है। ए तो पॉइंट मैंने दिया हुआ है तो सी दे देता हूँ, ठीक है। अब ध्यान से देखना, ध्यान से देखना ज़रा। अब मैं एक्स गुड कंज्यूम करना चाहता हूँ, ठीक है, और मैं प्राइस विलिंग टू पे कितना हूँ, मैं प्राइस विलिंग टू पे हूँ जितना भी ये जो ये जो मेरा एक्स एक्सिस यहाँ पे जो काट रहा है ना मेरी जो इनिशियल इंडिफरेंस कर्व को, इसको मैं पॉइंट दे देता हूँ डी। अगर मैं इसको डॉटेड लाइन तक मिलाऊंगा तो मैं प्राइस विलिंग टू पे हूँ ए एम। मेरे पास जो टोटल पैसे हैं वो इतने हैं, इस पैसे टोटल पैसे हैं मेरे पास ए ओ, उसमें में से अगर मैं एक्स गुड खरीदना चाहता हूँ इतना गुड, तो मैं कितने पैसे देने को तैयार हूँ, इस टोटल पैसे में से मैं इतने पैसे देने को तैयार हूँ जो मेरे इंडिफरेंस कर्व को यहाँ पे काटते हैं। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ price willing to pay is A M. अब इसमें बच्चे एक और गलती करते हैं, हमें यहाँ से मेजर नहीं करना, हमें उल्टा मेजर करना है, समझ गए बात। तो ये मेजर किया हमने ए एम, समझ गए बात, ये मेजर किया है, ठीक है, ए एम। मगर जब एक्चुअल में मैं मार्केट में जाता हूँ, जब मैं एक्चुअल में मार्केट में गया तो मुझे यही चीज़ काफ़ी सस्ते दामों में मिल गई और वो मेरे बजट को टच करके भी निकल रही है। तो एक नई इंडिफरेंस कर्व होगी जो आपके इसी लेवल को टच करके निकल रही होगी। मुझे माफ़ करना क्योंकि ये ना गोल नहीं बन पा रही, तो कोई बात नहीं, ऐसे करके कुछ यहाँ जुगाड़ करके सेटिंग करते हैं इसकी, ठीक है। तो ये इंडिफरेंस कर्व बन गई है आई सी वन और सी पॉइंट इक्विलिब्रियम पे है। तो जब मैं एक्चुअल में मार्केट में गया तो मुझे यही सेम क्वांटिटी मुझे इक्विलिब्रियम अपने बजट में भी रख रही है और ये क्वांटिटी मुझे ए एम वन पे भी मिल रही है। तो पहले मुझे ये चीज़ इतने में मैं प्राइस विलिंग था देने के लिए, मगर मुझे वो एक्चुअल में इतने की मिल गई। तो अब मैं यहाँ लिखता हूँ price actually paid is A M one. तो ये जो बीच वाला पोर्शन है, ये जो बीच वाला पोर्शन है, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ इसका, ये वाला, this is called consumer surplus, ठीक है। इस चीज़ को Consumer's Surplus कहा गया है। अब ध्यान से समझना, ये वाला जो कॉन्सेप्ट है, ये वाला इस चीज़ को अज्यूम करके बनाया गया है कि मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी जो है वो कांस्टेंट है, ठीक है। अब इसमें एक कंसेप्ट और आता है जो मैं मास्टर डिग्री पे एक्सप्लेन करूंगा। What happens when marginal utility of money is diminishing. जब marginal utility of money diminishing रहता है तो क्या होता है, जब marginal utility of money diminishing रहता है तो Consumer's Surplus इससे भी ज़्यादा रहता है। वो मैं बताऊंगा उस टाइम पे बताऊंगा, अभी सब कुछ बताऊंगा तो फिर ग्रेजुएशन वाले बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। मगर जो इकोनॉमिक्स ऑनर्स वाले बच्चे हैं उनको वो ग्रेजुएशन लेवल से तो काम नहीं बनेगा, उनको मास्टर डिग्री वाली वीडियो ही देखनी पड़ेंगी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मैं फिर से एक बार ब्रीफ कर देता हूँ। <clears throat> प्राइस विलिंग टू पे, अगर आपने ओ एक्स गुड खरीदना है, किसी भी कंज्यूमर ने ओ एक्स यूनिट्स खरीदने इतने, ठीक है, इतना माल खरीदना है, जब वो घर से निकला तो वो सोच रहा था उसे ए एम देना पड़ेगा, ठीक है, मगर जब एक्चुअल में मार्केट में गया तो उसे इतना देना पड़ा और वो इक्विलिब्रियम उसके बजट में भी टच कर रहा है, क्योंकि इंडिफरेंस कर्व जब टच करती है तो आपको पता है इक्विलिब्रियम ही होता है। तो यहाँ पे इक्विलिब्रियम भी हो गया और पहले से कम पैसे भी दिए, समझ गए। तो ये जो डिफरेंस है, Consumer's Surplus कितना हुआ, Consumer Surplus is shown by the shaded portion M, M one C D, ठीक है। या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो Consumer Surplus is Price willing to pay minus price actually paid. तो प्राइस विलिंग टू पे कितना था? प्राइस विलिंग टू पे था A M minus price actually paid A M one, which is equals to M M one is the consumer surplus. मैं अगेन ये कह रहा हूँ, ये तब है जब हम एज्यूम कर रहे हैं कि marginal utility of money constant है। अगर marginal utility of money constant नहीं होगा तो क्या होगा, उसमें हिक्स ने अलग से बताया हुआ है कि क्या होता है, वो मैं अलग वीडियो में मैं लेके आऊँगा, इसी में सब कुछ नहीं बताऊंगा क्योंकि मिक्स हो जाएगा। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Take care, have a nice day.